Hello friends, welcome to your channel Catalyst Soni and this is Soni Singh. Friends, आज हम लोगों ने जो आज जो मैं आप लोग के लिए वीडियो लेकर आई हूँ, again BEd entrance BEd first year से ही है, क्लास से रिलेटेड है। आज हम लोग जो करेंगे वो होगा various levels of education in India. पहले हम लोगों ने education क्या है, education कितने तरह के होते हैं ये कर लिया है। अब हम लोग करेंगे कि हमारे इंडिया में कौन-कौन से लेवल हैं और कौन-कौन से लेवल फॉलो हो रहे हैं, तो वो हम लोग अभी आ, करेंगे। इसमें हम लोग पहले स्टार्ट करते हैं कि कौन-कौन से स्टेजेस जो है फॉलो किए जाते हैं इंडिया में। इसमें है प्री प्राइमरी। प्री प्राइमरी किया फॉलो किया जाता है जिसमें कि नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी के स्टूडेंट जो है वो आते हैं। फिर है प्राइमरी स्टेज, फिर उसके बाद है मिडिल एज, मिडिल स्कूल का, फिर उसके बाद है सेकेंडरी, फिर सीनियर सेकेंडरी, फिर अंडर ग्रेजुएट और फिर उसके बाद से है पोस्ट ग्रेजुएट। तो ये सारे स्टेजेस हमारे इंडिया में फॉलो किए जाते हैं education के लिए। अब इसमें जैसे कि स्कूल education है तो इसमें कौन-कौन से लेवल आते हैं। अब स्कूल में, हायर सेकेंडरी में, पोस्ट ग्रेजुएट में, डॉक्टरल में, वोकेशनल कोर्स में, सर्टिफिकेट में, डिस्टेंस में कौन-कौन से कोर्सेस आते हैं, कौन-कौन से स्टेजेस आते हैं। तो स्कूल में ही हमारे बहुत सारे स्टेजेस कवर हो जाते हैं जिसमें pre primary, primary, secondary, higher secondary education ये सारे कंप्लीट हो जाते हैं। फिर आप हायर सेकेंडरी education में आता है अंडर ग्रेजुएट, बैचलर लेवल, मतलब कि ग्रेजुएशन की ये डिग्री हो जाती है। पोस्ट ग्रेजुएट में मास्टर लेवल की डिग्री मिलती है। डॉक्टरल स्टडीज़ में पीएचडी लेवल की आपको डिग्री education मिलती है। वोकेशनल कोर्सेज में education एंड ट्रेनिंग से रिलेटेड आपको डिग्री मिलती है। सर्टिफिकेट जो मिलता है आपको डिप्लोमा प्रोग्राम में मिलता है, जैसे डीसीए हो गया, कोई भी डिप्लोमा प्रोग्राम किसी भी कोर्स में आप कर रहे हैं तो वो। डिस्टेंस education भी हमारे इंडिया में फॉलो किया जाता है। डिस्टेंस education का मतलब होता है कि जो जिसमें रेगुलर क्लासेस नहीं करने होते हैं वो, तो ये भी हमारे इंडिया में फॉलो किया जाता है। फिर उसके बाद आता है हमारे इंडिया में एडल्ट education भी फॉलो किया जाता है। एडल्ट जो कि बूढ़े लोग होते हैं उन लोगों को भी एजुकेट किया जाता है, education दिया जाता है, तो ये भी इंडिया में है। आ, ये ये जो आता है department of school education and literacy के अंडर में आता है, इसका एक अलग डिपार्टमेंट बना हुआ है, ये उसके अकॉर्डिंग आता है। फिर उसके बाद से जो डिस्टेंस education है इसमें कौन-कौन से हैं, तो इसमें जो है national institute of open schooling ये है, आ, फिर आपका इग्नो है, आ, इसमें बहुत सारे नालंदा है, हर एक स्टेट का अपना ओपन और डिस्टेंस मोड का बना हुआ है वो है। तो ये सारे education इंडिया में फॉलो किए जाते हैं। फिर उसके बाद आता है होम स्कूलिंग इन इंडिया। ये क्या है एक्चुअली में अगर बोले तो ये ज़्यादा इंडिया में फेमस नहीं है। ये अल्टरनेटिव education होता है जो कि हैंडीकैप और जिस बोल सकते हैं दिव्यांग लोग जो हैं कि रेगुलर क्लासेस जो अटेंड नहीं कर सकते हैं उनको घर घर में education दिया जाता है। बट ये इंडिया में ज़्यादा जो बोलते हैं कि स्प्रेड या फैला हुआ नहीं है। अब इसके बाद से education system क्या है, हम लोगों ने लेवल समझ लिया कौन-कौन से लेवल होते हैं education के अकॉर्डिंग। मैं आप लोगों का education से रिलेटेड हर एक पार्ट को टच करवा देना चाहती हूँ। मे बी ये आप जिस यूनिवर्सिटी में हो उसमें वो पार्ट हो ना हो, लेकिन दूसरे यूनिवर्सिटीज़ में डेफिनेटली होता है। Education का हर एक पार्ट आप टच कर लीजिए, कहीं से भी कोई क्वेश्चन आए तो आप रेडी रहे बनाने के लिए। तो अब education system क्या है, ये हर जगह पे है, ये चैप्टर हर जगह पे है education system का। तो इंडिया में education system तीन तरह के हैं, तीन बोल सकते हैं कि लेवल है education system के। फर्स्ट जो है सेंट्रल, सेकेंड है स्टेट एंड थर्ड जो है लोकल। ये तीन तरह के लेवल जो है इंडिया में है education का। अब इसमें है बहुत सारे जो एजेस के अकॉर्डिंग ये डिवाइडेड है, देखते हैं। जैसे एनसीईआरटी है, the National Council of Educational Research and Training, ये जो है करिकुलम रिलेटेड जो है स्कूल education का वो इंडिया में चलाती है। स्टेट जो गवर्नमेंट है, State Board of Secondary Education, वो लोग स्टेट बोर्ड का वो चलता है। फिर सेंट्रल का जो चलता है, Central Board of Secondary Education CBSE conduct करती है टेंथ एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की एग्जामिनेशन। एक्चुअली आप लोग सब जानते ज़रूर हैं, बस इस लोगों को आपको लेवलाइज्ड करना है कि कौन-कौन से लेवल में ये आ जाते हैं। मोस्ट फेमस जो हमारे इंडिया में है वुमेंस education, वो भी जो है वो फैला हुआ है और जो भी वुमेन जो हैं वो लिटरेट नहीं हैं, अंडर लिटरेसी हैं, उन लोगों को जो है वो education दिया जाता है। उनके घर घर जा कर के, गांव गांव जा कर के उनको education प्रोवाइड किया जाता है। उनको बताया जाता है कि एक्चुअली में उनका अधिकार, उनका हक क्या है सोसाइटी में और वो चाहें तो किस तरह से ले सकती हैं। ये हुआ। अब इसके अकॉर्डिंग हम जाएं तो कौन-कौन से जो है कमीशन हमारे इंडिया में बने हैं education से रिलेटेड। तो जो मोस्ट फेमस कमीशन था according to Kothari commission, Kothari commission बनाया गया था। One of the important social objective of education to equalize opportunity enabling the backward और अंडर प्रिविलेज्ड क्लासेस। इसमें Kothari commission में यही था कि जो भी education है वो इक्वलिटी, इक्वल ही सबको मिले, इक्वली मिले। इसमें ना कास्ट आए, ना ही आ, कोई गरीब ना अमीर, ये सारी चीज़ें नहीं ना आए उसमें। तो ये इकोनॉमिक कंडीशन को भी ध्यान में रखा गया था, तो ये Kothari commission था। इस तरह से ये सारे education जो है इंडिया में फैले हुए हैं। आज का जो क्लास है वो पूरा education से एक लास्ट पार्ट था जिसमें उद्देश्य ऑब्जेक्टिव ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं, तो अब जहाँ जहाँ से क्वेश्चन टच हो सकता है कि किस किस टाइप के education है, कितने लेवल के education है, स्टेजेस क्या हैं, कौन कौन से education इंडिया में फैले हुए हैं, वो सारी चीज़ें मैं आप लोग को एक जस्ट बोल सकते हैं हाईलाइट की तरह दे दी हूँ कि अगर बाय द वे कोई भी अगर टॉपिक आ जाता है तो आप उसमें पीछे नहीं रहेंगे और आप इजीली जो है उसको लिख सकते हैं अपने लैंग्वेज में, अपने वर्ड्स में। अगेन फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग चाहते हैं कि एग्जैक्टली यही लिखना तो मत लिखिएगा, क्योंकि आपको खुद से अपने नोट्स बनाने हैं। और फ्रेंड्स, मैं एक बार और बता दूं कि जो लोग अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आता है तो उसको लाइक कर लीजिए। अगर इससे रिलेटेड कोई आप लोग के पास दिमाग में कोई भी क्वेश्चन है, मैसेज है, तो आप हमारे इस वीडियो में भी ड्रॉप कर सकते हैं या इंस्टा पे भी आप ड्रॉप कर सकते हैं, या फिर आप हमारे वेबसाइट पे भी मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। Till then, have a nice day.